ओम शान्ती बहुत सक्ति साली अभ्यास करेंगे मैं आत्मा देहरूपी कुटिया में स्थित ज्योती बिंदू सितारा हूँ मैं मस्तक के बीचो बीच चमक रही हूँ अब मैं आत्मा इस सरीर से निकल कर उपर उड़ रही हूँ प्रित्वी सूर्य चांद तारों से उपर उड़ती जा रही हूँ और पहुँच गई सुकसम बतन में सुकसम बतन जहां चारोर पवित्तरता का सफेद प्रकास फैला हुआ है अती पावन ये लोक है मैं आत्मा यहां संपून पवित्तरता का अनुभव कर रही हूँ सामने ब्रह्मा बावा के सरीर में स्थित हैं महा जोती शिबावा निराकार शिबावा मैं उनसे मिलन मना रही हूँ और उनसे पवित्तरता की सफेद रस्मिया किरने मुझ आत्मा पर बरसने लगी और मैं आत्मा बाप समान पवित्तर बनने लगी हूँ मुझ आत्मा से आपवित्तरता के संसकार खतम हो रहे हैं और मैं संपून पवित्तरता का अनुभव कर रही हूँ उसके बाद सिबावा से सांती का अथा किरने मुझ आत्मा में समाने लगी नीली चमकती हुई गहन सांती की ये किरने मुझे बाप समान सांती का सागर बना रही हैं मेरे मन को परम सांती से भरपूर कर रही हैं इसी एक अभ्यास में समाज आएं सांती सागर की किरनों में स्वयम को अनुभव करें सांती सागर से भरपूर मिलन मनाएं और अपने आप को परमात्म सांती से भरपूर कर लें मैं आत्मा सबसे संतुस्ट हो रही हूं उपराम बन रही हूं कोई प्रसन नहीं कोई क्वश्चन नहीं कोई कंप्लेंट नहीं चार ओर से संतुस्ट और खुद को अती भग्यवान समझ रही हूं स्वयम सर्वशक्तिवान भगवान मेरे सामने हैं उनसे मैं मिलन मना रही हूं इससे बड़ा स्वभग्य संसार में और क्या होगा सिबबावा के सांती की किर्णों से मेरे मन की सारी असांती और असांती के बीज जम नस्ट हो रहे हैं मैं सांती सागर बन रही हूं भरपूर होती जा रही हूं बस भवा के सामने जो भी सकती चाहिए गून चाहिए वो स्वयम में समाते चलें और अगले पंदरा मिनट तक इसी अनुभव में समा जाएं कि वो गून और सकती मुझ आत्मा में निरंतर समा रही है मानों सिबावा से मुझ पर उस गून की सकती की बरसात हो रही है मैं उस सकती में समा गई हूँ समा गई हूँ भरपूर बन रही हूँ प्रहों भरपूर बने हूँ मैं धर झात्यार्व रहूँ झाल